मैं dr Pradeep Suryavanshi, Sahyadri hospital, Nagar road, Poona से न्यूबॉर्न स्पेशलिस्ट आपसे बात कर रहा हूँ। आज हम बच्चे NICU में क्यों जाते हैं, कौन से कौन से बच्चे NICU में जाते हैं, इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। उनसे पहले मैं बोलना चाहता हूं कि NICU के तीन levels होते हैं। level 3 यानी कि बहुत इंटेंसिव केयर वाला NICU, level 2 यानी कि मिडल लेवल का NICU कि जो डिस्ट्रिक्ट प्लेस में रहते हैं, और level 1 NICU यानी कि जो नॉर्मल बेबीज के बेसिक ट्रीटमेंट के लिए होते हैं वैसे NICU होते हैं। अभी कॉमन जो बच्चे level 3 NICU में आते हैं या कौन से भी बच्चे NICU में आते हैं, तो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको पहले बोलना चाहता हूँ मैं, इंडिया में 15% बच्चे प्रीमैच्योर बॉर्न होते हैं। इंडिया में ये प्रीमैच्योर मीन्स जो बच्चों 40 हफ्ते कंप्लीट नहीं करते, जो बच्चे 37 वीक से पहले बॉर्न होते हैं उसको प्रीमैच्योर बच्चे बोलते हैं। और ये बच्चों को NICU के लिए ट्रीटमेंट लगती है, ये बच्चे हमेशा NICU में लैंड अप होते हैं। दूसरा जो कैटेगरी इसमें है उसको लो बर्थ वेट बोलते हैं, यानी कि बच्चों का वेट, नॉर्मल बच्चों का वेट 3 किलो तक है, बच्चे का वेट 2.5 के नीचे, स्पेशली 1.8 के नीचे, वो बच्चे NICU में आ जाते हैं। 80% बच्चे जो NICU में होते हैं वो 2 किलो के नीचे और 35 वीक्स के नीचे वाले बच्चे level 3 NICU में होते हैं। ये कॉमन रीजन NICU में एडमिशन का होता है। इंडिया में जो 100 बच्चे बॉर्न हुए तो 10 बच्चे को NICU लगता है। तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ है, आप माइंड से प्रिपेयर रहना है कि हमारे बच्चे को NICU लग सकता है। NICU में जितना बच्चा छोटा उतना दिन ज़्यादा लगता है। प्रीमैच्योर बच्चे जो 1.5 किलो के होते हैं या 1200 ग्राम के होते हैं या 1 किलो के होते हैं, उनको कभी-कभी एक डेढ़ महीना भी NICU में लग सकता है। जितना वेट छोटा उतना NICU में ज़्यादा टाइम लगता है। आजकल हम इंडिया में 500 ग्राम के बच्चे को सर्वाइव करते हैं, लेकिन 500 से 750 ग्राम के बच्चे के सर्वाइवल रेट 60 टू 70% है। 750 ग्राम टू 1 के के बच्चे के सर्वाइवल रेट 70 टू 80% है। जो बच्चा 1 किलो के ऊपर है, हम लोग बोलते हैं अच्छे level 3 NICU में जहाँ पे फैसिलिटीज है, जहाँ पे टीम वर्क है, जहाँ पे एसोसिएटेड मेंबर्स अवेलेबल है, तो हम 75 टू 80% बच्चे सर्वाइव करते हैं। जो बच्चे का वेट 1.5 के आगे है, 95% बच्चे वो आजकल सर्वाइव होते हैं। ये हम प्रीमैच्योर बच्चे के बारे में बोलते हैं। दूसरा जो कॉमन प्रॉब्लम है बच्चों में जो NICU में आते हैं, वो कॉमन प्रॉब्लम सांस लेने में तकलीफ। बच्चे बॉर्न होते हैं, उनको सांस लेने में तकलीफ होती है, वो बच्चे NICU में आते हैं।
इंडिया में 100 में से 10 बच्चे जन्म के बाद रोते नहीं है। जो बच्चे रोते नहीं है वो बच्चों को ऑक्सीजन की लेवल बॉडी में कम मिलती है, यानी कि ब्रेन को ऑक्सीजन कम, हार्ट को ऑक्सीजन कम, फेफड़े को ऑक्सीजन कम और अपने जो ऑर्गन्स होते हैं किडनी या गट, उनको ऑक्सीजन कम। जब हम ऑक्सीजन कम होता है तो वो ऑर्गन्स अफेक्ट होते हैं। ऐसे बच्चों को हाइपॉक्सिक इस्केमिक बच्चे बोलते हैं और ऐसे बच्चे NICU में आते हैं। तीसरा जो कॉमन प्रॉब्लम है बच्चों का इन्फेक्शन। माँ के पास से इन्फेक्शन या घर में से बच्चों को इन्फेक्शन, ये बहुत कॉमन बीमारी NICU में मिलती है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि हैंड वॉश ये सबसे बड़ा सॉल्यूशन है। आप NICU में 100 बच्चे देखेंगे तो 25% बच्चे को इन्फेक्शन होता है, यानी कि इन्फेक्शन वाले बच्चे NICU में ज़्यादा होते हैं। आपको उधर भी प्रिकॉशन लेना होता है और घर में भी प्रिकॉशन लेना होता है। अगला जो कैटेगरी होता है, जो बच्चे NICU में जाते हैं जिनको ट्रीटमेंट लगता है, वो जॉन्डिस वाले बच्चे होते हैं। लेकिन जॉन्डिस के बच्चे को आपको ज़्यादा दिन ट्रीटमेंट नहीं लगती है। मोस्ट ऑफ द जॉन्डिस बच्चे आजकल 2 से 5 दिन में अच्छे हो जाते हैं। जो बच्चों को सांस लेने में तकलीफ होती है, जो बच्चों को ऑक्सीजन की तकलीफ होती है, उनको कम से कम 10 से 15 दिन NICU में लग सकता है। जो बच्चों को इन्फेक्शन होता है उनको 10 से 3 हफ्ते तक ट्रीटमेंट लग सकती है। मैंने प्रीमैच्योर बच्चों के बारे में आपको ऑलरेडी बोला है। तो जब NICU में बच्चे आते हैं तो NICU के बच्चे को थोड़ा सा ड्यूरेशन ज़्यादा लगता है, लेकिन अभी टीम वर्क अच्छा बढ़ गया है, टेक्नोलॉजी बढ़ गया है, नॉलेज बढ़ गया है, इसलिए उनके सर्वाइवल के रेट अच्छे होने लगे हैं। इसीलिए आपको अच्छा NICU भी चूज़ करना है, अच्छा टीम के बारे में भी ढूंढना है। ऐसे जो NICU उसको level 3 एक्रेडिटेड NICU बोलते हैं, ऐसे NICU आप सिलेक्ट कर सकते हो। बच्चों के NICU के बारे में आपको कुछ एडिशनल जानकारी चाहिए तो हमें आप कांटेक्ट कीजिए। Thank you.